नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में Xiaomi Redmi Note 14 Pro vs Samsung Galaxy F15 5G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में 6.39 इंच जबकि F15 5G में 6.3 इंच की लेंथ मिलती ही जो की Xiaomi Redmi Note 14 Pro थे कम है विड़् की बात करें तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में 2.9 इंच जबकि F15 5G में 3.02 इंच की विड़् मिलती है बात करें थिकनेस की तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में 0.32 इंच जबकि F15 5G में 0.37 इंच की थिकनेस मिलती है जो की Xiaomi Redmi Note 14 Pro से ज़्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में 190 ग्राम्स जबकि F15 5G में 217 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की Xiaomi Redmi Note 14 Pro से ज़्यादा है चलिए अब हम दिस्प्ले की तुलना करते हैं दिस्प्ले टाइप की बात करें तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में AMOLED जबकि F15 5G में Super AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में 20 रेशियो 9 जबकि F15 5G में 19.5 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में 6.67 इंजिस जबकि F15 5G में 6.5 इंजिस मिलती है डिस्प्ले रेशियोशन Xiaomi Redmi Note 14 Pro में 1220X2712PX FHD+, और F15 5G में 1080X2340PX FHD+, मिलता है Screen to Body Ratio, Xiaomi Redmi Note 14 Pro में 88.95 प्रतिशत जबकि F15 5G में 84.17 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में 440PX प्रति इंजिस जबकि F15 5G में 396PX मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशता है की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें Main Camera की तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera और आखिर में Macro Camera देखने को मिलता है और F15 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera और आखिर में Macro Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में 7 different type के features मिल जाते हैं और for 15 5G की बात करें तो उसमें 8 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 3 different features मिलते हैं और F15 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 4 different features मिलते हुँ आए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाये तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में Mali-G615MC2 जबकी F15 5G में Mali-G57MC2 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में MediaTek Dimensity 7300 Ultra और F15 5G में MediaTek Dimensity 6100 प्लस मिलता है बात करें RAM की तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में 8GB की रें मिलती है जबकी F15 5G में 3 option देखने को मिलता है जिसमें 4GB, 6GB, 8GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों phone में same ही 128GB storage मिलती है expandable memory की बात करें तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में नहीं ही जबकी F15 5G में up to 1TB है operating system दोनों phone में Android V14 देखने को मिलती है बाटरी Xiaomi Redmi Note 14 Pro में 5500MH जबकी F15 5G में 6000MH देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं कलर्स की बात करें तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में 4 कलर्स जबकी F15 5G में 3 कलर्स option मिलते हैं सब information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Xiaomi Redmi Note 14 Pro में एक ही वेरेंट देखने को मिलता है जो की 8GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ बीस हजार रूपीज में मिल जाता है मुई अगर बात करें 155G की तो उसमें 3 वेरेंट देखने को मिलते हैं जो की 4GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 13,499 रूपीज 6GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 14,999 रूपीज 8GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 15,999 रूपीज में मिलते हैं दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजन कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो शाउमी रेड्मी नोट 14 प्रो में 8, 5 और 6 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात कथे सामसंग गालेक्सी F15 5G की तो उसमें 7, 5 और 6 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में शाउमी रेड्मी नोट 14 प्रो आगे है में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है फ्रन्ट सल्की कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में शाउमी रेड्मी नोट 14 प्रो आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉम्पटिटर फोन की बात करें तो उसमें टेक्नो कैमन 35G है, दूसरा वीवो Y200 Pro 5G है, तीसरा ओपो की 12X 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें इंफिनिक्स नोट 45G है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी प्रियर दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृप्याई से लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले